आजकल वेरीगेटेड प्लांट्स की धूम है और इन्हीं तमाम वेरीगेटेड प्लांट्स में सबसे खूबसूरत वेरीगेशन वाले जो चंद प्लांट हैं, उनमें marble queen pothos है। हालाँकि मनी प्लांट हम सालों साल से लगा रहे हैं, चाहे वो सॉइल में हो, चाहे वो वाटर में हो, हम इसको प्रोपगेट करते रहते हैं, लगाते रहते हैं और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Gardening Aesthetics, मैं हूं Anita Dinesh. Gardening Aesthetics में आज बात करेंगे marble queen pothos के बारे में। पूरी दुनिया भर में हर घर में आपको, चाहे वो प्लांट लवर हो या ना हो, आपको मनी प्लांट की तमाम वैरायटीज मिल जाएंगी। marble queen ऐसी ही एक एग्जॉटिक मनी प्लांट की वैरायटी है जो अपनी मार्बल लाइक लीव्स के लिए फेमस है, लोग उसको लगाना पसंद करते हैं। पर होता क्या है कि जब आप लाते हैं तब तो उसमें बहुत अच्छा वेरिएशन होता है, पर लाने के कुछ समय बाद वो वेरिएशन एकदम कम हो जाता है या खत्म हो जाता है और ग्रीन लीव्स आने लगती हैं। उसका क्या कारण है, इस वीडियो में इस पे बात करेंगे। साथ ही साथ अगर आपने marble queen pothos लगाया होगा तो आपने ये रियलाइज किया होगा कि इनका प्रोपगेशन बहुत मुश्किल होता है और एक आध साल ये ठीक चलने के बाद खराब हो जाते हैं, क्योंकि हम इनके नए प्लांट आसानी से बना ही नहीं पाते हैं। क्या ऐसा आसान तरीका है इनके नए प्लांट्स बनाने का, इन दोनों पॉइंट्स को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए देर नहीं करते हैं, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।
ये है marble queen pothos और आप हम सब जब नर्सरीज जाते हैं, प्लांट खरीदते हैं, तो हम वेरीगेटेड प्लांट्स के लिए एक्स्ट्रा पे करते हैं, यानी कि अपने प्लेन काउंटर पार्ट्स के मुकाबले वेरीगेटेड प्लांट्स एक्सपेंसिव मिलते हैं। वेरीगेटेड प्लांट्स का जो क्रेज़ है वो इंस्टाग्राम की वजह से काफ़ी बढ़ा है।
हमें ये लगता है कि हमारे जो प्लांट्स हैं वो भी दुनिया भर में लोगों के जो प्लांट्स इंस्टाग्राम में दिखते हैं वैसे खूबसूरत क्यों नहीं दिखाई देते,
और ये बात हमको ख़राब लगती है और हमें ये डाउट भी होता है कि ये सारा कुछ स्कैम है। हमारे यहाँ वो इतना हरा हो जाता है आने के बाद, या तो इस तरह से पूरी पत्तियाँ हरी हो जाती हैं, और ये बात हमें बहुत ख़राब लगती है क्योंकि हमने marble queen के नाम पर एक सिंपल मनी प्लांट के एक्स्ट्रा पैसे दिए होते हैं। पर मैं आपको ये बताती हूँ कि गलती कहाँ पे होती है।
मैं काफ़ी दिनों से इस वीडियो को बनाना चाह रही थी और इसकी तैयारी के लिए मैंने marble queen pothos के तीन प्लांट्स को, जिनको मैंने अपनी साउथ फेसिंग बालकनी में हैंग कर रखा था, उनको अलग-अलग लाइट लेवल्स पे प्लेस किया। देखिए ये दो जो पॉट्स हैं ये सामने सूरज की रोशनी आ रही है, वो बात अलग है कि ये कवर्ड बालकनी है पर साउथ में है, आगे थोड़ा सा छज्जा जैसा भी कुछ निकला है जो लाइट को हल्का सा ऑब्स्ट्रक्शन देता है, यानी कि साउथ की पूरी तरह से तेज लाइट नहीं आती और पेड़ भी हैं सामने बड़े इस तरह के, तो लाइट वो थोड़ी सी डिस्टर्ब होती है, यानी कि एकदम तेज चटक सूरज की जगह
गर्मी तो पूरी रहती है, लाइट भी पूरी रहती है, मगर सन थोड़ा सा छन के आता है, ऑब्स्ट्रक्ट होके आता है। और ये सबसे कोने में जो पॉट है, इसमें सन वो शाम को आता है इस एरिया में। थोड़ा सा ही फर्क है दोनों के प्लेसमेंट में। जिधर सन ज्यादा है उधर marble queen का जो वेरिएशन है वो अलग लेवल का है, और इस तरफ जिधर सन थोड़ा कम है उधर कम है, और जो पत्तियां बाहर की साइड हैं उनमें वेरिएशन अच्छा है। अब देखिए ये जो बेल अंदर की तरफ निकल रही है ये तो पूरी ही हरी है, और ये आपकी जो सवाल है उसका जवाब है। अगर लाइट का लेवल बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा का मतलब ठीक-ठाक अच्छा, तभी ये वेरिएशन इस खूबसूरती के साथ मेंटेन रहेगा। अदरवाइज जैसे जैसे लाइट का लेवल लो होता जाएगा आपके प्लांट का वेरिएशन कम होता जाएगा। इसलिए अब आपके पास इस बात का जवाब है कि आपके प्लांट में अगर पत्तियां हल्की ग्रीन हो रही हैं, आधी ग्रीन हो रही हैं, या फिर इस तरह से पूरी ग्रीन हो जा रही हैं, तो गलती क्या हो रही है? गलती है सबसे पहली लाइट का एक्सपोजर बढ़ाना हो। आप अगर इस तरह की सफ़ेद पत्तियां चाहते हैं, मार्बल लाइक पत्तियां चाहते हैं, तो आपको इनको अच्छे सन में रखना होगा। अच्छे सन से मेरा मतलब ये है कि पूरे दिन की लाइट और कम से कम 6-7 घंटे की धूप। दोपहर में गर्मियों में 12 बजे से लेकर के और दो ढाई तीन बजे तक की धूप से बचाना होगा जिसमें पत्तियां जल जाएं। दुनिया भर में मनी प्लांट यानी कि pothos पानी में लगाए जाते हैं और लोगों को घर में बॉटल्स में, ग्लासेस में, ग्लास वासेस में मनी प्लांट को लगाने का चलन हमेशा से है। तो हमारे दिमाग में ये है कि मनी प्लांट यानी कि बहुत ज़्यादा पानी चाहने वाला प्लांट है। देखिए, पानी नहीं चाहता है मनी प्लांट ज़्यादा, पर पानी में इसमें रूटिंग अच्छी होती है और पानी में स्टेम काट करके लगा देने से घर के अंदर ये अच्छे से चलता है। उसका सबसे बड़ा रीजन ये होता है कि इसकी फ्लेक्सिबल लाइट रिक्वायरमेंट की वजह से। पर ये बात हमेशा ध्यान रखनी होगी कि जब आप बहुत लो लाइट में कोई भी प्लांट लगाएंगे, यानी कि आप मनी प्लांट को भी पानी में अंदर करके रखेंगे और वो अंदर ही बना रहेगा, तो पत्तियां हरी ज़्यादा होंगी और उनमें वेरिएशन कम होता जाएगा। जितना कम लाइट का एक्सपोजर होगा वेरिएशन उतना ज़्यादा कम होता जाएगा। उसका एक सिंपल सा कारण होता है कि जब प्लांट अंधेरे में रहेगा तो उसको खाना बनाने के लिए सूरज की रोशनी नहीं मिलेगी, खाना बनाने के लिए सूरज की रोशनी नहीं मिलेगी, तो प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा क्लोरोफिल प्रोड्यूस करके और खाना अपने लिए बनाएगा। अब जब क्लोरोफिल ज़्यादा प्रोड्यूस होगा तो पत्तियां ज़्यादा हरी होंगी, जबकि अगर तेज धूप में प्लांट होगा तो थोड़ा बहुत जो पत्तियों में हरा रंग या हरा पोर्शन है वो पूरे लीफ के लिए, कुल मिलाकर पूरे प्लांट के लिए प्रॉपर फूड बना लेगा। तो इसलिए वेरिएशन भी मेंटेन रहेगा।
और पानी में प्रोपगेट होना एक डिफरेंट चीज़ है, पर पानी चाहना डिफरेंट चीज़ है। तमाम ट्रॉपिकल प्लांट्स उनको पानी पसंद होता है, पॉट में वाटरिंग के फॉर्म में कम पसंद होता है, मिस्टिंग के फॉर्म में ज़्यादा पसंद होता है। तो अगर आप अपने कोई भी tropical plant including marble queen pothos को हेल एंड हार्टी रखना चाहें और आप ये चाहें कि उसमें वेरिएशन बना रहे, तो सनलाइट के संग संग पानी का भी ध्यान रखना पड़ेगा। ये एक कम पानी पसंद करने वाली वैरायटी है। ज़्यादा पानी डालेंगे पत्तियाँ हरी होने लगेंगी। पानी तब डालिए जब आपको ये लगे कि आज तो पत्तियाँ कुछ हल्की सी कुम्हलाई दिख रही हैं, यानी कि प्लांट पानी मांग रहा है। और सिंपल सा तरीका है, ऊपर की एक डेढ़ इंच की जब मिट्टी सूख जाए तब पानी डालिए। हम सभी जो लोग प्लांट लगाते हैं वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि फोलिएज प्लांट के लिए हाई नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उससे उनका जो फोलिएज होता है वो लश और ग्रीन होता है, रूट सिस्टम हेल्दी होता है, नए स्टेम्स निकलते हैं और आपका प्लांट बुशी होता है, उसकी ग्रोथ अच्छी होती है। पर एक ये भी सच है कि अगर आप हाई नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ करते हैं तो प्लांट में क्लोरोफिल का निर्माण ज़्यादा होने लगता है और जहाँ ज़्यादा क्लोरोफिल बना वहाँ पत्तियों का वेरिएशन कम होने लगेगा। इसलिए marble queen pothos में एक तो आपको फर्टिलाइजेशन कम करना है, क्योंकि हमें कोशिश करनी है कि इसको जो न्यूट्रिएंट हैं वो धूप से पानी से मिल जाएं और हमें फर्टिलाइज़र कम ऐड करना पड़े। फर्टिलाइज़र को बहुत ही माइल्ड फॉर्म में ऐड कीजिए और जैसे नॉर्मली अगर आप जितना अपने रेगुलर मनी प्लांट में कोई हाई नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र डालते हैं उसकी चौथाई क्वांटिटी आप यूज़ करिए, यानी कि अगर आप एक चुटकी डालते हैं तो एक चुटकी का चौथा हिस्सा आप इसमें यूज़ करिए। और सबसे अच्छा तो ये होता है कि आप इनको बहुत ज़्यादा डाइल्यूट करके लिक्विड फॉर्म में डालें, यानी कि लिक्विड हाई नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र भी यूज़ कर रहे हों तो जितनी क्वांटिटी उसके पैक पर लिखी हुई है उससे कई गुना कम आप उसको डाइल्यूट करके यूज़ करें। अब अगर आपका marble queen pothos में से मार्बल गायब हो रहे हैं या बहुत थोड़े बहुत रह गए हैं तो फिर कैसे उसको वापस रीगेन करें। अब आप ये देखिए, मेरा ये जो प्लांट है जिसको कि मैंने थोड़े से शेड में सेम जगह पे रख दिया था, इसमें अंदर ये जो स्टेम निकल रही है ये तो पूरी की पूरी हरी है, स्टेम भी हरी है और इसके साथ ही साथ पत्तियां भी पूरी हरी हो गई हैं, क्योंकि लाइट नहीं मिल रही थी और जीने के लिए इसको भोजन बनाना पड़ रहा था। तो अंदर वाली पत्तियां हाइपर एक्टिव हो गई, उनमें क्लोरोफिल ज़्यादा बनने लगा और ये प्लेन जेड pothos की जैसी हो गई। बाहर की पत्तियों में वेरिएशन है और अच्छा दिख रहा है, पर उस लेवल का नहीं है जैसा कि उन दोनों पॉट्स में है।
इसमें ये एक पोर्शन है, इसमें बहुत अच्छा वेरिएशन है। अब इसको फिक्स करने के दो तरीके होते हैं, या तो आप ग्रीन पत्तियों वाले स्टेम्स को काट के हटा दीजिए और सिर्फ वेरिएशन वाले स्टेम्स को, वेरिएशन वाली लीव्स को बने रहने दीजिए। पर इसमें देखिए ये जो ग्रीन पत्तियों वाला स्टेम है ये काफ़ी लंबा है, तो मैं इसको नहीं हटाऊंगी क्योंकि फिर मैं वहाँ टांगूंगी तो वापस अंदर ग्रीन पत्तियाँ बढ़ेंगी। मैं करूँगी क्या, ये जो बाहर वाइट पत्तियों वाली ये छोटी सी जो बहुत बेहतरीन वेरिएशन वाली स्टेम है, इसको इस तरह से एकदम शार्प नाइफ से काट के निकाल लूँगी। ये आपकी जो कटिंग्स हैं उनको रूट के संग निकालेगी और आपका प्लांट शॉक में नहीं जाएगा और पूरी तरह से स्क्रैच से उसको स्टार्ट नहीं करना पड़ेगा। उसके पास एक सपोर्ट सिस्टम होगा फर्दर ग्रो होने के लिए। जो वाइट पोर्शन है इसको मैंने निकाला और देखिए मैंने इसको लगा दिया था यहाँ, और मैंने इसको 10 दिन पहले ऐसा किया था क्योंकि मैं ये चाहती थी कि मैं आपको ये दिखाऊं कि देखो रूट के संग निकालने के बाद ये एकदम रेडी प्लांट है। और मैंने इसको बाहर टांगा, पर टांगा कहाँ है, मैंने इसको नॉर्थ में रखा और आप देखिए ये है सामने सूरज शाम के वक्त और अच्छा सूरज इसको मिल रहा है। तो ये उन लोगों के लिए है जिनके पास साउथ में जगह नहीं है, ईस्ट में जगह नहीं है, वेस्ट में जगह नहीं है और नॉर्थ फेसिंग बालकनी है और वहीं रखना है, तो भी फिर आप एकदम खुले में रख दीजिए और आप देखिए इसका जो वेरिएशन है वो एकदम मेंटेन रहेगा। तो अब आप समझ गए होंगे कि अच्छे marble like marble queen pothos के लिए ज़रूरी है कि लाइट, पानी और फर्टिलाइज़र का जो रेशियो है वो बहुत ही बैलेंस्ड होना चाहिए और इसको नॉर्मल मनी प्लांट की तरह ट्रीट नहीं करना है। marble queen propagation थोड़ा सा मुश्किल होता है और जब आप इनको पानी में प्रोपगेट करते हैं तो इनकी पत्तियां वापस हरी हो जाती हैं और वो एक नॉर्मल सिंपल pothos के जैसे दिखाई देने लगते हैं। उसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि एक तो आप मेरा वाला तरीका अपनाइए, रूट के संग कटिंग निकालने की कोशिश कीजिए। पर कई बार ऐसा होता है कि मान लो कहीं से आपने जुगाड़ किया, कहीं से आपने निकाला और आपको रूट नहीं मिल, मिल पाई, पर नोड है आपके पास और नोड में एक आध छोटी-मोटी रूट दिख रही है, तो अब आप इसको कैसे प्रोपगेट करेंगे? देखिए पानी में भी ये प्रोपगेट होगा, मैंने इसे यहाँ पे पानी में लगा रखा है, पर आपको करना क्या पड़ेगा, ये जो बॉटल है इसको आपको अंदर नहीं रखना होगा, सो दैट कि उसको पूरी रोशनी मिलती रहे और उसकी पत्तियों का वेरिएशन ख़त्म ना होने पाए। फिर तो आप उस बॉटल को सनी बैल्कनी में रख दें और आप देखिए रूटिंग भी बहुत फास्ट हो जाएगी और पत्तियों का वेरिएशन भी ख़त्म नहीं होगा।
अदरवाइज अगर आपने इसको अंदर रख दिया तो इसका वेरिएशन खत्म हो जाएगा और ये एक सिंपल pothos के जैसा दिखाई देने लगेगा या बहुत लेस वेरिएशन के संग दिखाई देगा।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि गार्डनिंग से जुड़े हुए मैं जो भी अपडेट करूं वो झटपट आप तक पहुंचे। वीडियोस पसंद आए तो अपने गार्डनिंग लविंग फ्रेंड्स के संग उनके लिंक को शेयर कर सकते हैं। पर कमेंट करना, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूला करें। Thank you very much.